प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज से दो दिन के गुजरात दौरे पर रहेंगे। आज मोदी राजकोट जाएंगे, जहां वो दिव्यांगों को किट बांटेंगे। इसके साथ ही वो सौराष्ट्र क्षेत्र के बांधों और जलाशय को नर्मदा के पानी से भरने के लिए सोनी परियोजना का लोकार्पण भी करेंगे। प्रधानमंत्री राजकोट एयरपोर्ट पर करीब दस किलोमीटर लंबा रोड शो करेंगे। जगह जगह प्रधानमंत्री की रेप्लिका की ओर से केंद्र सरकार की योजनाओं के पोस्टर लगाए गए हैं। इस रोड शो में पांच लाख से ज्यादा लोग शामिल होंगे। पिछले पांच महीने में प्रधानमंत्री का ये नौवां गुजरात दौरा है। विधानसभा चुनाव से पहले मोदी हर महीने गुजरात का दौरा करेंगे। गुजरात में इसी साल आखिरी में चुनाव है और बीजेपी ने प्रधानमंत्री मोदी को ही अपना चेहरा बनाया है। सुरक्षा बलों ने कश्मीर में आतंकियों की एक बड़ी साजिश को नाकाम कर दिया है। सी आर पी एफ की एक सौ बयासीवीं बटालियन, सेना की राष्ट्रीय राइफल्स और पुलिस ने पुलवामा बाईपास के डंगरपोरा इलाके में लगाई गई आई ई डी को नाकाम कर दिया है। आतंकियों ने बड़ी वारदात को अंजाम देने के लिए पांच पांच किलो वजन के आई ई डी लगाए थे। सेना को खबर मिलने के बाद उसने सर्च ऑपरेशन चलाया और आई ई डी को डिफ्यूज कर दिया। जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान ने फिर सीज फायर तोड़ा है। पुंछ के बालाकोट में सेक्टर में सरहद पार से गोलीबारी हुई है। फायरिंग में दो भारतीय सैनिक मामूली तौर पर घायल हुए हैं। पाकिस्तान ने कल गोलीबारी का की थी। भारतीय सेना ने भी पाकिस्तानी रेंजर्स को मुंहतोड़ जवाब दिया था। आज से अमरनाथ यात्रा को बाबा बर्फानी के पहले दर्शन यहां पर श्रद्धालु कर सकेंगे। सुबह नौ बजे करीब जम्मू कश्मीर के राज्यपाल एन एन वोहरा बाबा बर्फानी की आरती करेंगे। इसके बाद ये पवित्र गुफा आम श्रद्धालुओं के लिए खोल दी जाएगी। पहले जत्थे में कुल दो हजार दो सौ अस्सी श्रद्धालु शामिल हैं, जिनमें से बालटाल से जान जाने वाले श्रद्धालु आज ही बाबा बर्फानी का दर्शन कर पाएंगे, जबकि कठिन और बर्फीला रास्ता होने की वजह से पहलगाम से जाने वाले श्रद्धालु तीस जून को दर्शन के लिए पहुंचेंगे। पहलगाम और बालटाल दोनों जगहों पर मौसम ठीक नहीं है और बारिश भी हो रही है। मौसम के साफ रहने पर ही आगे की यात्रा शुरू होगी। अमरनाथ यात्रा पर आतंकी हमले के खतरे के मद्देनजर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। दो सौ किलोमीटर की यात्रा के रास्ते पर तीर्थयात्रियों की सिक्योरिटी में करीब चालीस हजार जवान तैनात किए गए हैं। इसमें लोकल पुलिस के साथ ही आर्मी, बी एस एफ और सी आर पी एफ की टीमें भी शामिल हैं।
सिक्योरिटी में कहीं कोई चूक ना रहे, इसके लिए सैटेलाइट, ड्रोन कैमरे और बेस कैंपस में सी सी टी वी से नजर रखी जा रही है। बुलेट प्रूफ बंकर का भी इंतजाम किया गया है। खुफिया एजेंसी के मुताबिक आतंकियों को उनके आकाओं ने एक सौ पचास तीर्थ यात्रियों और सौ सिक्योरिटी वालों को मारने का ऑर्डर दिया है। भारतीय सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत आज सिक्किम के दौरे पर जाएंगे। जनरल बिपिन रावत सिक्किम दौरे पर बॉर्डर फॉरवर्ड पोस्ट पर जाएंगे और सीनियर कमांडर्स के साथ सुरक्षा के हालात की समीक्षा करेंगे। सिक्किम बॉर्डर पर पिछले दो दिन में चीन की नापाक हरकत सामने आई है। कैलाश मानसरोवर की यात्रा चीन ने रोक दी थी और तीर्थ यात्रियों को बॉर्डर से वापस लौटा दिया। बॉर्डर पर तनाव के बहाने चीन पिछले दो दिन से भारत को धमकी दे रहा है। सेना प्रमुख का ये दौरा हालांकि पहले से ही तय था, लेकिन ये चीन के साथ चल रहे बॉर्डर पर तनाव के बीच बहुत महत्वपूर्ण हो गया है। सिक्किम से लगी सीमा पर चीन की दादागिरी देखने को मिली। पी टी आई के मुताबिक चीन ने भारतीय बंकरों को बुलडोजर से तबाह किया है। भारत, चीन और भूटान और भारत के ट्राई जंक्शन पर यह हरकत देखने को मिली है। पी टी आई के मुताबिक इसी महीने में पहले हफ्ते में यह घटना हुई। चीन ने भारतीय सेना के पुराने बंकर में मरम्मत पर ऐतराज जताया था। चीन के साथ सीमा विवाद पर पहली बार भारत की तरफ से प्रतिक्रिया आई है। रक्षा मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि पहले भी ऐसी घटना होती रही है और ये मामला सुलझ जाएगा। भारत ने चीन की तरफ से ऐसी किसी भी कार्रवाई की खबर का खंडन किया है। हालांकि इलाके में अभी भी तनाव बरकरार है। सिक्किम में भारत चीन सीमा करीब दो सौ बीस किलोमीटर लंबी है। सिक्किम बॉर्डर पर चीनी सैनिकों और भारतीय फौजियों की तनातनी के बीच चीन का बयान आया है। चीन की ओर से कहा गया है कि भारत अपनी गलतियों को सुधारे। आज राष्ट्रपति चुनाव के लिए नामांकन पत्रों की जांच भी होगी। सत्रह जुलाई को होने वाले राष्ट्रपति चुनाव में मीरा कुमार का मुकाबला एन डी ए के उम्मीदवार रामनाथ कोविंद से होगा। मोदी ट्रंप मुलाकात से पाकिस्तान बौखला गया है। पाकिस्तान के आंतरिक मंत्री ने कहा है कि अमेरिका भारत की भाषा बोल रहा है और उसे कश्मीरियों के खून की भी चिंता नहीं है। सेना के खिलाफ जहर उगलने वाले और देश विरोधी बातें करने वालों को रक्षा मंत्री अरुण जेटली ने जवाब दिया है। रक्षा मंत्री अरुण जेटली ने कहा कि जो लोग पत्थरबाजों का समर्थन करते हैं और सेना को निशाना बनाते हैं, उन लोगों को देश कभी स्वीकार नहीं करेगा। भारतीय अंतरिक्ष में एक और छलांग लगाई है। भारत का आधुनिक संचार उपग्रह जी सैट सेवनटीन फ्रेंच गुआना के कोरू से लॉन्च हो गया है। इस संचार उपग्रह को एरन स्पेस रॉकेट के जरिए प्रक्षेपित किया गया है। जी सैट सेवनटीन का वजन तीन हजार चार सौ सतहत्तर किलोग्राम है। केंद्रीय कर्मचारियों को सरकार ने तोहफा दिया है। कैबिनेट ने सातवें वेतन आयोग के भत्तों को भी मंजूरी दे दी है। बेसिक सैलरी से आठ से चौबीस फीसदी तक है। एच आर ए को मंजूरी दी गई है। भत्तों की संशोधित दरें एक जुलाई से लागू होंगी। केंद्र सरकार एयर इंडिया में हिस्सेदारी बेचेगी। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इसका ऐलान किया है। कैबिनेट ने एयर इंडिया में विनिवेश को सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है। एयर इंडिया में छोटी हिस्सेदारी के बावजूद मैनेजमेंट पर सरकार का नियंत्रण रहेगा, सूत्रों के हवाले से खबर है।
आज बॉम्बे हाईकोर्ट में जीएसटी के विरोध में सुनवाई होगी। बॉम्बे हाईकोर्ट में एक जनहित याचिका दायर हुई है, जिसमें सरकार पर जल्दबाजी में इसे लाने का आरोप लगाया गया है। जीएसटी पर तीस जून यानी कि कल रात को संसद में विशेष समारोह होगा। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, दोनों सदनों के सांसद और जीएसटी काउंसिल के सदस्य इसमें मौजूद रहेंगे। तीस जून की रात बारह बजे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ऐप का बटन दबाकर जीएसटी लागू करेंगे। एक मिनट एक घंटे दस मिनट तक कार्यक्रम चलेगा। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति का भाषण भी होगा। तीस जून को जीएसटी के लॉन्चिंग कार्यक्रम में टीएमसी शामिल नहीं होगी। ममता बनर्जी ने इसका ऐलान किया है। ममता ने जीएसटी को नोटबंदी के बाद केंद्र की एक और बड़ी गलती बताया। एक जुलाई से बिहार में जीएसटी भी लागू होगा। नीतीश कैबिनेट में फैसला हुआ है। सभी कमर्शियल टैक्स भी खत्म होंगे। निर्माण विभाग को गंगा एक्सप्रेस वे के लिए तैंतीस एकड़ जमीन मिलेगी। रेवेन्यू सेक्रेटरी हसमुख अधिया ने कहा है कि जीएसटी से आम लोगों को फायदा होगा। उन्होंने कहा कि रेट तय करते समय महंगाई का ध्यान रखा गया है। हसमुख अधिया का दावा है कि जीएसटी लागू होने के बाद गरीब की थाली सस्ती होगी। जीएसटी के खिलाफ गुजरात का सिरेमिक एसोसिएशन हड़ताल पर है। एक जुलाई से अनिश्चितकालीन हड़ताल के लिए उत्पादन बंद रखने का फैसला किया गया है। सिरेमिक कारोबार से जुड़े उद्योगों पर सरकार ने अट्ठाईस फीसदी टैक्स लगाया है। जीएसटी के विरोध में भोपाल में व्यापारियों ने बंद बुलाया। चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने तीस जून को भोपाल बंद का आह्वान किया है। राजस्थान के नागौर में भी जीएसटी का विरोध देखने को मिला है। मार्बल व्यापारियों ने बैठक के बाद एक जुलाई से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने का फैसला किया है। कपड़े को जीएसटी में लाने से कपड़ा व्यापारियों में भी गुस्सा है। यूपी के बागपत में व्यापारियों ने कल बाजार बंद किया। जीएसटी के विरोध में जुलूस निकाला गया। नारेबाजी कर पीएम से इसे नहीं लागू करने की अपील की गई है। दिल्ली विधानसभा में हुई हाथापाई की बीजेपी ने जांच की मांग की है। दिल्ली विधानसभा में नेता विपक्ष विजेंद्र गुप्ता ने इसके लिए एक जांच कमेटी बनाने की मांग की है। कल विधानसभा के विशेष सत्र के दौरान दर्शक दीर्घा से कुछ लोगों ने सदन में पर्चे फेंके। बताया जाता है कि पर्चे फेंकने वाले आम आदमी पार्टी के ही सदस्य थे। हंगामे के बाद पर्चे फेंकने वालों को आम आदमी पार्टी के विधायक सदन से बाहर लेकर आए और इनके साथ हाथापाई की। दिल्ली में रोड सेफ्टी साइनज पर भरोसा कर गाड़ी चलाना खतरनाक है। पिछले एक साल में इस गलत रोड साइनज की वजह से दिल्ली में एक हजार छह सौ बाईस लोगों की मौत हुई है, जिसमें से छह सौ चौरासी पैदल चलने वाले थे। Institute of road traffic education के सर्वे में ये खुलासा हुआ है।
दिल्ली में पिछले एक हफ्ते से भीषण गर्मी का कहर झेल रहे लोगों को बारिश से राहत मिली है। मानसून से पहले हुई इस बारिश से तापमान में गिरावट हुई है और मौसम सुहावना हो गया है। मौसम विभाग के मुताबिक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस और पंजाब से लेकर बंगाल की खाड़ी तक बने एक ट्रफ के चलते दिल्ली और आसपास के इलाके में अगले दो तीन दिन तक अच्छी बारिश हो सकती है। दिल्ली में क्रिकेट बॉल लगने का विरोध करने पर एक युवक की हत्या कर दी गई। घटना सब्जी मंडी इलाके की है। क्रिकेट खेल रहे लोगों ने गेंद लगने का विरोध करने पर एक शख्स की हत्या कर दी। पुलिस इस मामले में दो लड़कों को पकड़ा है। दिल्ली हाईकोर्ट ने नगर निगम के सफाई कर्मचारियों पर सख्त रुख अख्तियार किया है। हाईकोर्ट ने कहा है कि काम नहीं करने की हालत में वेतन भी नहीं दिया जा सकता है। हाईकोर्ट ने कहा कि समयबद्ध तरीके से सभी सफाई कर्मचारियों के ड्यूटी रोस्टर बनाए जाएं। उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई सीरियल ब्लास्ट मामले में दोषी मुस्तफा दौसा की हार्ट अटैक से मौत हो गई है। दौसा का सीने में दर्द की शिकायत के बाद मुंबई के जे जे हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। दौसा की मौत पर उसके परिवार वालों ने अस्पताल में हंगामा किया। मुस्तफा दौसा ऑर्थर रोड जेल में बंद था। हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज की शिकायत थी। मौत के बाद परिवार ने हंगामा किया। शीना बोरा मर्डर केस में मुंबई की भायखला जेल में बंद इंद्राणी मुखर्जी कल को कोर्ट में पेश किया गया। कोर्ट में इंद्राणी ने बताया कि उसके सिर, हाथ और पैरों पर डंडे से मारा गया है। जेल कर्मचारी पर धमकी देने का भी लगाया आरोप। महाराष्ट्र के मालेगांव में थिएटर में भीतर दर्शकों की जान से खिलवाड़ हुआ है। कुछ लोगों ने फिल्म ट्यूबलाइट के दौरान पर्दे के पास पटाखे जलाए। मालेगांव में थिएटर में पटाखे ले जाने को लेकर सुरक्षा जांच पर सवाल उठ रहे हैं। पुलिस ने नौ लोगों को गिरफ्तार किया है। कोर्ट से दो दिन की कस्टडी लेकर इन लोगों से पूछताछ कर रही है। मुंबई के पास वसई में जिम में एक्सरसाइज करते वक्त एक महिला की मौत हो गई। महिला जिम में एक्सरसाइज कर रही थी, तभी दिल का दौरा पड़ गया था। अस्पताल में मौत हो गई। पुलिस ने केस दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। मुंबई के पास ठाणे में सहायक राशनिंग अधिकारी अपने दफ्तर में खुदकुशी कर ली। अधिकारी ने पहले अपने हाथ की नस काटी और फिर गले में फंदा लगाकर खुदकुशी कर ली। अपने सुसाइड नोट में उसने my wife is my life लिखा है। बताया जा रहा है अधिकारी की पत्नी उसे छोड़कर चली गई थी, जिसकी वजह से वो निराश था। देश का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट जे एन पी टी भी साइबर हमले की चपेट में आ गया है। जे एन पी टी के जी टी ए पोर्ट पर साइबर अटैक हुआ है। पोर्ट के एक टर्मिनल का संचालन इससे प्रभावित हुआ है। समाजवादी पार्टी नेता आजम खान ने अयूब पंडित की शहादत पर आपत्तिजनक टिप्पणी की। बी जे पी ने कहा कि पाकिस्तान को खुश करने के लिए दिया गया बयान। बी जे पी ने कहा कि देश को बार बार बांटने की साजिश कर रहे हैं आजम खान, सेना को कभी अपना माना ही नहीं। आजम खान के बयान पर कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी का बयान, सेना का इतिहास गौरवशाली, विवाद में घसीटना ठीक नहीं।
आजम खां के विवादित बयान की मुस्लिम धर्मगुरु मौलाना सैफ अब्बास ने की आलोचना, कहा सेना के जवान परिवार छोड़ देश की करते हैं रक्षा। चीन की सबसे बड़ी कार कंपनी अब भारत में अपनी कारें बेचने की तैयारी में है। सैक मोटर कॉर्पोरेशन ने भारत में अपनी कारों की लॉन्चिंग योजनाएं सामने रख दी है। सैक मोटर भारत में एम जी ब्रांड नाम से कारें बेचेगी। पहली कार दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च करने की प्लानिंग है। अगर आपके पास आधार नंबर है तो आपको एक जुलाई से इसे पैन से लिंक करना जरूरी होगा। इसके लिए सरकार ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। साथ ही एक जुलाई से परमानेंट अकाउंट नंबर यानी कि पैन के आवेदन के लिए भी आधार नंबर देना जरूरी होगा। सिविल एविएशन मंत्रालय जुलाई के पहले हफ्ते में नो फ्लाई लिस्ट जारी कर सकता है। सिविल एविएशन मंत्री अशोक गजपति राजू ने कल अधिकारियों के साथ बैठक में नो फ्लाई लिस्ट के नियमों पर चर्चा की। सरकार ने नो फ्लाई लिस्ट के लिए गाइडलाइंस भी जारी की थी और लोगों से इस पर राय भी मांगी थी। मानसून आने के साथ ही एयरलाइंस ने ऑफर की झड़ी लगा दी है। जेट एयरवेज, स्पाइस जेट और इंडिगो मानसून ऑफर के तहत सस्ते में हवाई यात्रा का मौका दे रहा है। जेट एयरवेज ने इस मानसून में छुट्टियों पर जाने वालों के लिए चौदह हजार दो सौ अस्सी रुपए में डोमेस्टिक सेक्टर के लिए पूरा पैकेज दे रहा है, जबकि सत्ताईस हजार सात सौ सत्तर रुपए में इंटरनेशनल पैकेज का ऑफर दे रहा है। विजय माल्या ने F one team force team India से इंडिया का नाम हटा दिया है। विजय माल्या ने इकतीस मई और छह जून को लंदन में फोर्स वन नाम से छह कंपनियां रजिस्टर कराई हैं। सभी कंपनियों में से इंडिया नाम हटा दिया गया है। देश में तेल गैस के एक्सप्लोरेशन और उत्पादन का तरीका हाईटेक हो गया है। सरकार ने नेशनल डेटा रेस्पॉसिटरी लॉन्च कर दी है और इस कोशिश के तहत समुद्र के गर्भ में छिपे अथाह तकनीकी और उपयोगी आंकड़ों को इकट्ठा करके उन्हें सुरक्षित रखा जाएगा ताकि इसका इस्तेमाल भविष्य की परियोजना के लिए किया जा सके। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में बीती रात एक दर्दनाक सड़क हादसे में छह लोगों की मौत हो गई। हादसा बड़कोट के पौंटी मोल्टा सड़क मार्ग पर हुआ है। बोलेरो गाड़ी बड़कोट से मोल्डा गांव जा रही थी। इस दौरान गाड़ी अनियंत्रित होकर सड़क से नीचे खाई में जा गिरी। एम पी के रायसेन में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अरुण यादव ने एस डी एम को धमकी दी है। कहा है कि क्या आप रायसेन में मंदसौर कांड कराना चाहते हैं। अरुण यादव कर्ज से परेशान होकर खुदकुशी करने वाले किसान के परिजनों से मिलने आए थे। बेतिया में एक खाकी सवालों के घेरे में है। पुलिस वालों के हमले में घायल शिक्षिका ने तोड़ा दम। शराबबंदी का साथ देने पर शिक्षिका और उसके परिजनों पर हुआ था हमला। मझौलिया थाने की पुलिस पर हमले का आरोप। यूपी के गोरखपुर में बंदरों का आतंक, सरकारी दफ्तर में घुसकर दस्तावेजों को फाड़ा, जांच में जुटे अधिकारी। इलाहाबाद में आम प्रेमियों के लिए खास मेले का आयोजन हुआ है। सात देशों से पचास से ज्यादा किस्म के आम लाए गए हैं। देखने के लिए शौकीनों और किसानों की भीड़ उमड़ी। यूरोपियन यूनियन के फैसले के खिलाफ गूगल अपील कर सकता है। यूरोपियन यूनियन ने गूगल पर सत्रह हजार चार सौ करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया।
पाकिस्तान के बहावलपुर में हुए तेल टैंकर हादसे में मरने वालों की संख्या एक सौ पैंसठ तक पहुंच गई है। पच्चीस जून को टैंकर पलटने के बाद ये विस्फोट हुआ था। अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डी सी में ओबामा हेल्थ केयर को बंद करने के विरोध में प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारियों ने पेंसिल्वेनिया से रिपब्लिकन सीनेटर पैट्रिक ट्रमी के दफ्तर पर जाकर नारेबाजी की। हालांकि बाद में पुलिस ने इन प्रदर्शनकारियों को हटा दिया। न्यूयॉर्क टाइम्स में लिखे गए एक लेख से अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप काफी नाखुश हैं। लेख के खिलाफ ट्रंप ने ट्वीट कर न्यूयॉर्क टाइम्स को फेक न्यूज मीडिया करार दिया। जर्मनी की संसद ने गे मैरिज बिल को पास करने की दिशा में अहम कदम उठाया। संसद की लीगल कमेटी ने इस बिल पर वोट डालने का रास्ता साफ कर दिया है। पहले इस बिल का विरोध कर रही जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल भी अब इसका समर्थन कर रही हैं। इटली के समुद्र में सात सौ से ज्यादा शरणार्थियों को रेस्क्यू किया गया। इटली की नेवी ने रबर की बोट पर सवार इन शरणार्थियों को बचाया। ज्यादातर शरणार्थी सोमालिया के बताए जा रहे हैं। नेवी को एक बच्चे का शव भी मिला है। इन शरणार्थियों को इटली से सिसिली लाया गया। दक्षिण अमेरिकी देश वेनेजुएला की संसद के बाहर धमाका हुआ। धमाके के बाद सुरक्षा बलों ने संसद में मौजूद सांसदों को कई घंटों तक रोक रखा। इन नेताओं ने सरकार पर जानबूझकर नजरबंद करने का आरोप लगाया। सीरिया की राजधानी दमिश्क और इसके आसपास के इलाकों में सरकारी सेनाओं और विद्रोहियों के बीच जोरदार लड़ाई हो रही है। इस लड़ाई में भारी हथियारों समेत टैंकों और रॉकेट्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। सीरिया के रक्का पर दोबारा से कब्जा को लेकर आतंकी संगठन I S I S ने हमले तेज कर दिए हैं। रक्का के ज्यादातर हिस्सों पर अब अमेरिकी समर्थित सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्स का कब्जा है। बताया जा रहा है कि I S I S के आतंकी कार और मोटरसाइकिल बमों का इस्तेमाल कर रहे हैं। रूस ने बुलावा बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया। इसके लिए पूर्वी हिस्सा में ये परीक्षण किया गया। मिसाइल को एक परमाणु पनडुब्बी से छोड़ा गया जो अपने मिशन में कामयाब रही। छत्तीस दशमलव आठ टन वजनी इस मिसाइल की मार आठ हजार किलोमीटर तक है। चीनी नेवी में नए जनरेशन के एडवांस डिस्ट्रॉयर शिप को शामिल किया गया है। शंघाई में दस हजार टन के वजनी इस शिप को नेवी के कमीशन किया गया है। हालांकि अभी इस शिप के कई टेस्ट होने बाकी हैं। अमेरिका के एरिजोना के जंगलों में भीषण आग लगी है। अब तक काबू नहीं पाया जा सका है। कई एकड़ में फैली इस आग को काबू पाने के लिए सैकड़ों फाइटर फाइटर्स लगातार जूझ रहे हैं। एहतियातन के तौर पर रिहायशी इलाकों से लोगों को सुरक्षित ठिकानों पर पहुंचाया गया है। अमेरिका के लॉस एंजलिस के पैरामाउंट स्टूडियो में हुए एक डॉक्यूमेंट्री के प्रीमियर में प्रियंका चोपड़ा ने शिरकत की। इस मौके पर प्रियंका ने ऑल ब्लैक लुक की दुनिया भर के फैशन एक्सपर्ट्स ने तारीफ की। जॉन अब्राहम ने अपनी फिल्म परमाणु the Pokhran का पहला पोस्टर सोशल मीडिया पर शेयर किया। फिल्म का पोस्टर शेयर करते वक्त जॉन ने यह कहा कि फिल्म मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान है।